हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे चैनल riya dress designer में। तो आज हम बनाने वाले हैं स्लाइस बैग, जिसे आप कैसे भी यूज़ कर सकते हो, कहीं भी ले जा सकते हो, पार्टी में, कॉलेज के लिए। तो इसे बनाने के लिए मैंने पोंचे वाली Foam सीट का यूज़ किया है। तो इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो पहले हम कटिंग पेपर पे करेंगे। तो देखिए मैंने इसे वन फोल्डिंग कर लिया है। तो यहाँ लेंथ हम रखेंगे सेवन इंच, विड्थ हम रखेंगे फाइव इंच। तो यहाँ मैंने पहले निशान लगा लिया है। किसी भी ढक्कन की मदद से हम नीचे से हल्की सी गोलाई दे देंगे। नीचे से हम टू इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर से हम आधे इंच पर निशान लगाएंगे कोने पे, और इन दोनों निशानों को तिरछा मिला लेंगे। तो यहाँ से ऊपर से हम टू इंच लेंगे, तो टू इंच पर निशान लगाएंगे। यहाँ से जो हमारी जिप की लेंथ होगी वो होगी सेवन इंच। तो इसे भी हम सीधा मिला लेंगे। और इसे कट कर लेंगे। देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। तो यहाँ मैंने फैब्रिक को कट कर लिया है। तो ये हमारे टू पीस हैं, फ्रंट एंड बैक दोनों। तो हमने जो पेपर कट किया है उसे इसके ऊपर रखेंगे और इसे कट कर लेंगे दोनों पीसों को। तो देखिए मैंने दोनों पीसों को आपस में कट कर लिया है। हम इसे कर देंगे साइड। तो ऊपर के पॉकेट के लिए मैंने दो पीस लिए हैं। अंदर वाले पीस पे मैंने बुकरम को चिपका लिया है प्रेस की मदद से।
अलग कर लेते हैं। इसकी लेंथ है सिक्स इंच, विड्थ है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो हम इसे ढक्कन की मदद से दोनों साइड से हल्की सी गोलाई दे देंगे। तो इसे हम कट कर देंगे। तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया है। अब इसे हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। ऐसे ही हम दूसरे वाले पीस को भी कट कर लेंगे। तो इसकी लेंथ है सिक्स इंच, विड्थ है सेवन इंच। तो यहाँ मैंने पहले ही गुलाई दे रखी है, तो हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे भी कट कर लिया है। तो हम इसे भी इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। तो बीच में हमें टू इंच का गैप छोड़ते हुए पूरे पर सिलाई लगा लेनी है घुमाते हुए। तो देखिए मैंने पूरे पर सिलाई लगा ली है और हम इसे पलट लेंगे, सीधा कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पलट लिया है। तो यहाँ से हम अंदर तरफ फोल्ड कर देंगे और इस पर पूरे पर सिलाई लगा लेंगे दोनों पीस पर। देखिए मैंने दोनों पीस पर सिलाई लगा ली है। ये मैंने Foam सीट ली है पोंछे वाली। तो जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है बैग का, उसे हम इसके ऊपर रखेंगे। Foam सीट को हम उल्टा रखेंगे और उल्टा रखते हुए पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने पूरे पर सिलाई लगा ली है। अब जो हमने पीस स्टिच किए थे उसे हम इसके ऊपर रखेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे पूरे पर। और इस वाले पीस को हम यहाँ से उल्टा रखेंगे, उल्टा रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। फिर इसे सीधा रखते हुए फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे ऊपर। तो देखिए मैंने पूरे पर सिलाई लगा ली है और फिनिशिंग की सिलाई भी लगा ली है। अब हम इसमें जो बटन लगा लेंगे तो इसे हम कर देंगे साइड। तो हम अपने बैक वाले पीस को लेंगे, बैक वाले पीस पे हम जिप लगाएंगे, छोटी सी पॉकेट बनाएंगे इस पर। तो मैंने फैब्रिक लिया है, इसे हम उल्टा रखेंगे। यहाँ से फाइव इंच पर निशान लगाएंगे।
तो आधे इंच पर निशान लगा लेंगे और इस पर घुमाते हुए सिलाई लगा लेंगे पूरे पर। तो देखिए मैंने सिलाई लगा लिया है। तो हम इसे कट कर लेंगे। तो बीच सेंटर पर हम इस पर कट लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसे कट कर दिया है। हम इसे अंदर की तरफ पलट लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पलट लिया है। हम इस पर प्रेस लगा लेंगे पूरे पर। तो देखिए मैंने इस पर प्रेस लगा लिया। अब हम इसमें ज़िप ऐड करेंगे। तो नीचे ज़िप रखते हुए हम सिलाई लगा लेंगे पूरे पर घुमाते हुए। और इसमें जो हमने पॉकेट लगाई है उसे हम एक बार फोल्ड करते हुए तीनों तरफ सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने पूरे पर सिलाई लगा ली है और मैंने पॉकेट पर भी सिलाई लगा ली है। इसे हम Foam सीट पर ऐड करेंगे। तो Foam सीट को उल्टा रखेंगे और बैक को सीधा रखते हुए पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने पूरे पर सिलाई लगा ली है। हम इसे साइड से नाप लेंगे, दोनों तरफ से निशान लगा लेंगे। तो ये हमारा सेवनटीन आया तो हम इसे एटीन ले लेंगे। तो ये मैंने पहले ही पीस कट करके रखा हुआ है और इस पर Foam सीट पहले ऐड कर रखी है। तो ये हमारा एटीन इंच है, विड्थ इसकी फोर इंच है। तो इसे हम एक बार फोल्ड कर लेंगे और ऊपर की साइड से दोनों साइड से आधे आधे इंच पर निशान लगाएंगे और नीचे से हम लेंथ फोर इंच लेंगे। तो फोर इंच पर तिरछा मिला लेंगे इसे दोनों साइड से और इसे कट कर लेंगे। दोनों साइड से हमें सेम कट कर लेना है।
तो देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और हम इसे कर देंगे साइड। तो यहाँ हम अपने बैक वाले पीस को लेंगे और ज़िप को इसके ऊपर उल्टा रखते हुए सिलाई लगा लेंगे और फिनिशिंग की सिलाई भी लगा लेंगे। तो देखिए हमारी दोनों सिलाई लग चुकी हैं। और वैसे ही हम फ्रंट वाले पीस को लेंगे, इसके ऊपर उल्टा रखते हुए सिलाई लगा लेंगे, फिनिशिंग की सिलाई भी हम लगा लेंगे। तो देखिए हमारी दोनों सिलाई लग चुकी हैं। तो हम इसमें स्ट्रैप लगाएंगे। तो स्ट्रैप मैंने पहले से बना के रखी हुई है। तो स्ट्रैप की जो मैंने लेंथ ली है वो ली है फिफ्टीन इंच। आप अपनी लेंथ के हिसाब से ले सकती हो, आप जितना चाहो उतना। तो इसे हम दोनों साइड में रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों साइड में रखते हुए सिलाई लगा ली है। अब जो हमारा हमने पीस कट किया था उसे हम उल्टा रखेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे दोनों तरफ। तो देखिए मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है और इसे फिनिश भी कर लिया। अब ऐसे ही हम एक साइड से इसे जॉइंट करते हुए पूरे पर सिलाई लगा लेंगे घुमाते हुए। तो देखिए मैंने घुमाते हुए पूरे पर सिलाई लगा ली है। अब ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे पूरे पर और इसे फिनिश कर लेंगे दोनों तरफ से। तो देखिए मैंने दोनों तरफ से इसे फिनिश कर लिया है। हम इसे पलट लेते हैं, सीधा कर लेंगे हम अच्छे से इसे कोनों से निकालते हुए। अच्छे से हम कोनों को निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने इसे पलट लिया है। तो ये हमारी ये पीछे आ गई वन पॉकेट, ये हमारी टू पॉकेट और ये आ गई हमारी थ्री पॉकेट। तो ये हमारा स्लाइस बैग बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी आता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।